नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कृपया सब्सक्राइब कर लें, यह पूर्णतः निःशुल्क है। आइए आज का विषय हम शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे हमारे भाग्य क्षेत्र और सूर्य क्षेत्र के बीच पड़ने वाले कुछ चिन्हों के विषय में। अक्सर हम देखते हैं कि हथेली में कई एक चिन्ह इस क्षेत्र पे पाए जाते हैं, जिसे लोग भाग्य का चिन्ह समझ लेते हैं, कुछ लोग सूर्य रेखा समझ लेते हैं, थोड़ी कंफ्यूजन सी उत्पन्न होती है। तो आइए उसी के विषय में बात करेंगे। ये हमारा सूर्य का क्षेत्र होता है, अनामिका उंगली के नीचे ये सूर्य का क्षेत्र है। आइए मध्यमा बीच वाली उंगली के नीचे शनि का क्षेत्र है। अगर इन दोनों के बीच में, माने शनि और सूर्य के बीच में करीब करीब अगर दो रेखाएँ इस प्रकार से बन रही हो, बिल्कुल निर्दोष और स्पष्ट ये रेखाएँ बनती हो यहाँ, ये देख लीजिए कुछ इस प्रकार से बीच में रेखा हो, ना ये सूर्य पर्वत पर है ना शनि पर्वत पर है, ये रेखाएँ इस प्रकार से हो, ये बिल्कुल शुद्ध रूप से हो, तो ऐसे जातक को विषय में कहा जाता। ध्यान देने की बात है, ये हार्ट लाइन को छुए ना, छूने पर थोड़ी सी इसका अर्थ बदल जाता है थोड़ा सा। अगर इस प्रकार से दो रेखाएँ अगर खड़ी आपकी हथेली में बनती हो तो ऐसे जातक के विषय में कहा जाता है कि जीवन के उत्तरार्ध में काफ़ी सुखी होते हैं। उत्तरार्ध कहने का अर्थ होता है कि थोड़ी उम्र निकल जाने के बाद इनके सुख में वृद्धि हो जाती है। ये जो धन का अर्जन करते हैं, ऐसे जातक ज़्यादातर भूमि संबंधी कार्य से धन का अर्जन करते हैं, जैसे खेती वगैरह करना। इनको अच्छा अच्छा जो मुनाफा जो है, इनको अच्छा लाभ खेती से संबंधित, भूमि से संबंधित कार्य से इनको बहुत अच्छा लाभ देखा गया है। और जीवन के उत्तरार्ध में ये ऐसे व्यक्ति काफ़ी सुखी भी होते हैं। भूमि संबंधी, खेती संबंधी कार्य से काफ़ी धन अर्जन करते हैं। इनको दूर दूर तक लोग जानते हैं अच्छे कार्य से। अब है कि इस चिन्ह के जो निगेटिव प्रभाव है, ये प्रभाव ये दिखलाता है कि ऐसे चिन्ह वाले जातक की पत्नी की मृत्यु 40 वर्ष में हो जाती है। उसके बाद इस जातक को अकेले रहना पड़ता है, लेकिन ये सुखी और स्वस्थ अवस्था में रहते हैं। यही रेखा जब, चूंकि रेखा थोड़ी सी बदलती है, उसका अर्थ बदल जाता है। जब हृदय रेखा को छू ले, मान लीजिए हृदय रेखा को छू लेती है दोनों रेखा इस प्रकार से, तो यह दर्शाता है कि इसकी जैसे जातक की जितने फल थे पुराने, वो भूमि संबंधी कार्य, सुख सुविधा, वो तो सब कुछ इनके पास रहेगा ही, लेकिन जब इनकी पत्नी की मृत्यु 40 ईयर के आसपास हो जाएगी तो पुनः इनका पुनर्विवाह हो जाएगा। और जब ये पुनर्विवाह हो जाएगा तो इनका वैवाहिक जीवन भी सुखमय रहेगा, ये अच्छे स्वस्थ रहेंगे और भूमि संबंधी, खेती संबंधी कार्य से काफ़ी धन का अर्जन करेंगे और अच्छे प्रॉपर्टी वाले सुखी व्यक्ति होंगे। तो ये अर्थ इसका निकलता है। अब हम अन्य चिन्हों की बात करें तो शनि क्षेत्र पर, ये हमारे भाग क्षेत्र पर काफ़ी तरह के चिन्ह पाए जाते हैं।
शनि क्षेत्र पे अगर कई एक रेखा हो, ध्यान दें, कई एक रेखा हो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस ढंग से कई एक रेखा अगर शनि क्षेत्र पर इस प्रकार से बन रही हो तो ये शुभ चिन्ह जो एक रेखा देती है, ये अनेक रेखा मिलके शुभ चीज भाग, शुभ चीज़ों को खत्म कर देता है। ये एक तरह से शुभ चिन्ह नहीं माने जाते हैं कि आपके शनि क्षेत्र या भाग्य क्षेत्र पर अनेक रेखा हो। ऐसा कहा जाता है कि ऐसे जातक की जो है धन का खर्च अत्यधिक होता है, संचित धन का भी खर्च हो जाता है, माने ये कोई न कोई समस्या ऐसी इनके साथ लगी रहेगी या कोई न कोई कार्य ऐसा आता रहेगा कि ये अपने धन का खर्च होगा, जमा पूंजी का खर्च होगा, ये कोई कार्य करेंगे उसमें भी इनका जो है मुनाफा नहीं हो सकेगा, नुकसान हो जाएगा। और साथ में है कि ऐसे जातक की गलत लोगों की संगति हो जाती है, जिसके कारण गलत कार्य करने की प्रवृत्ति, कामुक प्रवृत्ति, माने कुछ अगल बगल साथ साखी संधि अगर कुछ ऐसे लोगों के संपर्क में ऐसे जाता रहने लगते हैं जिसके कारण इनके गुण जो है दुर्गुण में बदल जाते हैं, तो कुल मिला के ये चिन्ह अच्छा और शुभ नहीं माना जाता है। अगले चिन्ह की बात करें, अगर यही रेखाएं बिल्कुल तिरछी अवस्था में हो, इस प्रकार से टेपर अवस्था में कई रेखाएं बनती हो, तो यह चीज़ें यह दिखलाता है कि ऐसे जातक जो है कार्य करने के प्रति जो है इनको इच्छा बहुत कम होती है, आलसी प्रवृत्ति के होते हैं, ये क्या कार्य भी करते भी है तो इनको सफलता नहीं मिलती है। तो ये चिन्ह भी शुभ नहीं आते, ये भी इस प्रकार से चिन्ह अच्छा नहीं माना जाता है। अगर ये हार्ट लाइन को छू दे इस प्रकार से तिरछी, तो भी इसकी प्रवृत्ति और बढ़ जाती है, इसके गलत परिणाम और बढ़ते चले जाते हैं।